StoryJam में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे कहानियाँ, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। अगर ये podcast आपको पसंद है तो आप जहाँ भी सुन रहे हैं, स्पॉटिफाई, अमेज़ॉन म्यूज़िक, गाना, स्टिचर, वहाँ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर हफ्ते जब मैं नया एपिसोड बनाऊं आपको इत्तला मिल जाए। अगर आप StoryJam यूट्यूब पर सुनते हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। और एक ख़ास खबर, अगर आप क्लब हाउस पर हैं तो वहाँ StoryJam लाइव भी सुन सकते हैं। वहाँ जुड़े मुझसे। मेरा हैंडल है at Arti Jain, that's at single A R T I J A I N. आज की कहानी विनोद कुमार शुक्ल की लिखी, जिनके उपन्यास दीवार में एक खिड़की रहती है के लिए उन्हें उन्नीस सौ निन्यानवे में Sahitya Akademi Puruskar से सम्मानित किया गया था। Vinod Kumar Shukla का एक अनूठा रचना शिल्प है जिसमें वे बड़ी गहन बात स्वाभाविक सी भाषा में कह जाते हैं और आप उनकी इन्वेंटिवनेस, उनकी कल्पनाशीलता के साथ बह जाते हैं। लेकिन उनकी बात में सादापन नहीं है। उनकी कविताओं और उपन्यासों में वही आश्चर्यजनक छवियां हैं, वही शब्दों का खेल है जो अंग्रेजी साहित्य के मैजिक रियलिज्म यानी जादुई यथार्थवाद में दिखता है। Vinod Kumar Shukla उन चीज़ों के बारे में लिखते हैं जो अब आंखों से दिखती नहीं या लुप्त हो गई या होती जा रही हैं। ऐसी दुनिया में जहां सब लोग कानों में उंगलियां डाल एक दूसरे की आवाज़ से अपनी आवाज़ टकरा कर चिल्ला रहे हैं, विनोद कुमार शुक्ल, एकांत पसंद विनोद कुमार शुक्ल चुप्पी के बारे में लिखते हैं। बोलने और ना बोलने के बीच जो थोड़ी सी जगह रह जाती है, जिसमें विचार करवट बदल रहे होते हैं, उस जगह से लिखते हैं। विनोद कुमार शुक्ल जी पर लिखे कुछ बेहतरीन लेख और ख़ुद उनके पाठ के वीडियोस के लिंक्स भी मैं नीचे शो नोट्स में शेयर कर रही हूँ, ज़रूर देखिएगा। आज उनकी लिखी एक लघु कथा, हरे पत्ते के रंग की पतरंगी और कहीं खो गया नाम का लड़का। बचपन में चिड़ियों पर नज़र बहुत पड़ती है, बड़े होने लगते हैं तो उन पर नज़र कम पड़ती है। मैं पतरंगी चिड़ियों के बारे में बोलूँगा जो हरे पेड़ पर दिखलाई नहीं देती। हम लोग बैठे बैठे भी बात करते हैं, चलते चलते भी, अकेले बड़बड़ाते हैं, लेटे लेटे बात करते हैं, नींद में भी बोलते हैं। परंतु पतरंगी चिड़िया उड़ती है तभी बोलती है, बैठ गई तो चुप हो जाती है।
उसे बोलना है तो उड़ेगी, नहीं बोलना है तो बैठ जाएगी। पतरंगी गौरैया जितनी बड़ी होती है, पूंछ लंबी और नुकीली होती है। ये खुली जगहों में, खेतों, बाड़ के खंभों, टेलीफोन के तारों पर बैठे अक्सर दिखाई देती है। सांझ होते ही सोने के पहले बसेरे के पेड़ के ऊपर बहुत हल्ला मचाती है। एक झुंड हल्ला मचाते हुए उड़ता है और पेड़ पर बैठते ही चुप हो जाता है, तो दूसरा झुंड हल्ला मचाते हुए उड़ने लगता है। इस चिड़िया को उड़ते हुए बोलना अनोखा लगता है। ये उड़ते उड़ते दुगनी थक जाती होगी, उड़ते हुए और बोलने से, इसलिए दुगनी सुस्ताती होगी बैठकर और चुप रहकर। इस तरह एक कहानी लिखने की सोचता हूं कि लड़का है, छह साल का, दूसरी कक्षा में पढ़ता है। मटमैले रंग की एक नई कमीज पहने है जो दो बार धुलने के बाद बहुत पुरानी लगती है। कत्थई रंग की पैंट है। यह दृश्य में इस तरह घुल मिल जाता है कि मुर्मी जमीन के मैदान पर थोड़ी दूर ही जाता है तो ओझल होने के बहुत पहले से ओझल होने लगता है। जब वह अचानक पास आकर दिखाई देता है तो लगता है कि कैमरे के जूम लेंस से लाया गया है। बाल घुंघराले, काले और बड़े हैं, कंघी से पीछे कोरे गए। उसकी इच्छा होती है उड़ जाए। यदि चुप बैठा रहता है तो लगता है कहीं खो गया। उसकी माँ तब से उसे बुलाती, कहीं खो गया है, कहीं खो गया है, उसके पुकारने का नाम जैसा है। ये पुकारने का नाम घर का था, बाहर भी, स्कूल में भी, परंतु स्कूल का लिखाया हुआ नाम बोलू था। ये नाम उसकी सफलता के साथ चहकने के कारण रखा गया था। बहुत दिनों के बाद एक दिन उसकी माँ को पता चला कि वो केवल चलते हुए बोलता है। चुप रहता है तब खड़ा रहता है या बैठा रहता है। अच्छे से बोलना उसने तब सीखा जब वो चलना दौड़ना सीख गया। कूल्हे के बल जब खिसकता था तब च च या ब ब या the the बोलना शुरू किया था। घुटने के बल चलते समय चच बब दद बोलता था। अच्छा था कि उसकी नींद में बड़बड़ाने की आदत नहीं थी। चलते चलते बोलने की आदत के कारण सुनने वालों को उसके साथ साथ चलना पड़ता। उसकी माँ उसके साथ नहीं चल पाती थी, पीछे पीछे चल पाती थी। कई दिनों के बाद उसकी माँ को यह भी पता चला कि वो जल्दी थक क्यों जाती है। इसके बाद भी बोलू का काम ठीक चल रहा था, घर संसार का काम भी ठीक चल रहा था। जैसे उसे स्कूल जाना है तो किताब से बोलने के लिए जो पाठ उसे याद करना है निकाल लेता और बस्ता लटकाकर जोर से पढ़ते दोहराते स्कूल के रास्ते चल पड़ता। कक्षा में अपनी जगह पर आकर बैठकर चुप हो जाता या बैठने के लिए चुप हो जाता।
स्कूल से लौटते समय भी ऐसा ही करता। रास्ते में उससे कोई कुछ पूछता तो खड़े होकर सुन लेता और उत्तर देते हुए चल पड़ता। बोलते हुए आने के कारण जब वो स्कूल से लौटता तो उसका पास आना माँ सुन लेती, दरवाजे का सांकल अंदर से खोल देती। बोलू दरवाजे को ठेलकर अंदर आ जाता। रोज रास्ते भर पढ़ते हुए स्कूल जाने और पढ़ते हुए घर आने से बोलू पढ़ने में होशियार था। एक दिन जब वो स्कूल से लौटा तो माँ ने दूध रोटी खिलाई। माँ जब थकी होती तो बोलू से कुछ पूछती नहीं थी, परंतु उस दिन पूछ लिया। दूध रोटी उसने ख़त्म की ही थी। आज स्कूल में क्या हुआ? प्यार से माँ ने पूछा। बोलू चुप बैठा हुआ था। चलने और बोलने से थोड़ा दुगना थका हुआ। माँ का अपने बेटे से बात करने का मन तो होता है, बोलू का भी मन होता है कि अपनी माँ से बात करे। बोलू बोलता क्यों नहीं? माँ, आज स्कूल में बहुत अच्छा लगा, खड़े होकर चलते हुए बोलू ने कहना शुरू किया। एक कमरे का घर, घर का दरवाज़ा खुला था। हुआ ये, कहते हुए बोलू चार कदम में ही घर से बाहर हो गया। बोलू को जैसे मालूम था कि माँ पीछे आ रही होगी। बोलू चलते चलते बोल रहा था। पीछे उसकी माँ बात सुनते हुए चलती आ रही थी। माँ, एक बिल्ली का बच्चा कक्षा में घुस आया, भूरी बिल्ली का, किसी लड़के ने बस्ते में लाया होगा। कॉपी किताब निकालने के पहले बिल्ली का बच्चा खुद बाहर निकल आया होगा। मेरी किताब में चूहे बिल्ली का पाठ है, कहीं मेरी किताब के पाठ से तो बिल्ली का बच्चा बाहर ना निकल गया हो। अब पाठ में वापस कैसे जाएगा? सबकी किताब से एक एक कर बिल्ली के बच्चे बाहर आ जाएं तो कक्षा में बहुत से बिल्ली के बच्चे हो जाएंगे। एक जैसे पाठ की एक जैसी बिल्ली, मैं अपनी बिल्ली को कैसे पहचानूंगा? मेरी किताब की बिल्ली मुझे पहचानती होगी, मेरी किताब को भी पहचानती होगी। पहले बस्ते के अंदर बिल्ली जाएगी, बस्ते के अंदर से किताब के अंदर, किताब के अंदर से पाठ के अंदर। बोलू जल्दी जल्दी बोल रहा था, इसलिए जल्दी जल्दी चल रहा था। बोलू के कहे एक एक शब्द से बोलू की माँ थोड़ा थोड़ा पिछड़ते जा रही थी। फिर एक एक शब्द से एक एक कदम पीछे होने लगी। तब माँ ने बोलू से जोर से कहा। बोलू चुप रहकर रुक गया। माँ यदि कहती रुक जा तो बोलू रुकते ही चुप हो जाता। बेटा घर की तरफ लौटो, घूम जाओ, देर हो गई, दूर निकल आए। हाँ माँ, कहकर वो घर की तरफ घूम गया।
अब बता, बिल्ली का क्या हुआ? बिल्ली कक्षा में इधर उधर भाग रही थी। सब लड़के बिल्ली को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। गुलगपाड़ा हो गया, गुड़ गोबर हो गया? माँ ने पूछा। नहीं, मास्टर जी हंस रहे थे। बिल्ली से डरकर कोने में खड़ा एक लड़का रोने लगा था, तो उसके पास में खड़ा दूसरा लड़का भी रोने लगा। जब मास्टर जी हंसने लगे तो सब हंसने लगे, रोने वाला लड़का भी। मैं बार बार बोलता जा रहा था और बिल्ली को पकड़ने कूदता भागता था कि बिल्ली मैं तुझे पकड़ लूंगा, भागकर कहाँ जाएगी। पर मैं बिल्ली को पकड़ नहीं सका। कोई नहीं पकड़ पाया और बिल्ली कक्षा से बाहर भाग गई। बोलू माँ के पास आ गया था। आगे कुछ बोलने बोलने को था और आगे जाने को उसने कदम उठाया ही था कि वहीं खड़ी बोलू के पास आने का रास्ता देखती उसकी माँ ने बोलू का हाथ पकड़ा। बोलू थोड़ा रुक जा। बोलू रुक गया। धीरे धीरे कुछ बोल बोलू, तेरी माँ थक गई, धीरे धीरे घर चल, मैं तेरा हाथ अपने सहारे के लिए पकड़े हूं। बोलू ने तब माँ के सुख के लिए अपने मन से एक kavita सुनाई। पतरंगी पतरंगी तू उड़ते उड़ते बात करेगी, मैं चलते चलते बोलूंगा। माँ तुम बताओ पतरंगी संग मैं उड़ते उड़ते कब बोलूंगा। माँ को सुनने बोलू चुप होकर खड़ा हो गया। तब माँ ने बोलू को चिपटा लिया और सिर पर हाथ फेरते हुए उंगलियों से उसके बड़े बड़े बालों को पीछे की तरफ सुलझाते हुए गाकर कहा, अभी तो नन्हा छोटा है, अभी से क्यों उड़ जाएगा? पढ़ लिख लेने से ही पंख तेरे फूटेंगे, तब तू उड़ना। माँ के बोलने के साथ बोलू माँ का कहा दोहराता जा रहा था कि माँ का कहा याद हो जाए। और धीरे धीरे थोड़ा रुकते रुकते दोनों साथ साथ घर के अंदर आ गए।
आज की कहानी आपको कैसी लगी अपने कमेंट्स ज़रूर लिखिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके फैमिली और फ्रेंड्स में आप जैसे ही कहानियों के शौकीन कदरदान और हैं, उन्हें ये कहानी व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या kavita के साथ। तब तक अलविदा।